कांग्रेस परटे की लीडर प्रिंका गांधी ने आज उत्तर प्रदेश में क्या का आप जन्त की बात पर प्रिंका गांधी का बाशन सुन सकते हैं मैं हुई शेकिर मलीक जन्त की बात अब तक आज उत्तर प्रदेश की धर्ती पर भारत जोड़ो यात्रा का स्वागत करते हुए मुझे बहुत ही गर्व हो रहा है गर्व उन भारत यात्रियों पर एक-एक देशवासी पर जो इस यात्रा से जुड़ा क्योंकि इस यात्रा की जो भावना है वह प्रेम एक्टा की सदभावना की जो भावना है उसी भावना ने इस देश का नीव डाला मुझे आप सब पर गर्व है कि तीन हजार किलो मीटर चल कर कन्या कुमारी से पैदल आप आज यहां तक पहुंचे हैं और मेरे बड़े भाई यह देखो सबसे ज्यादा गर्व तुम पर है क्योंकि क्योंकि पूरा सत्ता का जोर लगाया गया हूँ सरकार ने हजार करोर रुपे खर्चे इनकी छवी को खराब करने के लिए लेकिन यह सच्चाई से पीछे हटे नहीं इन पर एजंसिया लगाई गई यह दरे नहीं योद्धा है योद्धा है अडानी जी अमबानी जी ने बड़े से बड़े नेता खरीद लिये देश के सारे PSU खरीद लिए देश की मीडिया खरीद ली लेकिन मेरे भाई को नहीं खरीद पाए और ना कभी खरीद पाएंगे गर्ब है मुझे इन पर और आप सब पर जैसे इन्होंने कहा नफरत के बाजार में मुहबत की दुकान खोली है मैं यहां खड़े एक-एक यूपी के कारिकरता एक-एक देशवासी को कहना चाहती हूँ हर गली में, हर महले में हर गाओं में, हर ब्लॉक में हर जिले में, हर सडक पे यह मुहबत की दुकान की फ्रेंचाइज खोलो सब जगे दिखनी चाहिए क्योंकि अगर नहीं खोलोगे और नफरत की राजनीती लोगों को तोड़ने की राजनीती आगे बढ़ती रहेगी तो आपकी समस्याओं का कभी समाधान नहीं होगा रोजगार नहीं मिलेंगे अर्थ्व्यवस्ता मजबूत नहीं हो पाएगी महेंगाई नहीं घट पाएगी तो ये जो भारत जोड़ो यात्रा है ये जोडने की बात करती है लेकिन भूलिये मत ये किसलिए बात कर रही है ये इसलिए कर रही है कि जब एक जुट देश बनेगा जब ही मजबूत होगा जब आप सब साथ होंगे तब ही आप इस सरकार से अपना हक मांग पाएंगे जब तक आपको बिखेरा जाएगा आपको अलग किया जाएगा तब तक आपका ध्यान अलग अलग मुद्दों पर अकर्शित कर पाएंगे और आपका ध्यान केंद्रित होना चाहिए आपके रोजगार पर महंगाई को कम करने पर और विकास पर यहीं आपकी मांग होनी चाहिए तो आप यहां से यात्रा कश्मीर तक चलेगी आप सब साथ चलेगे कोई मुझे पूछ रहे कि आप के भाई को ठंड नहीं लगती चोटी सी टी-शिट पहनके चल रहे हैं ठंड में ठंड से इने बचाओ किसी ने किसी ने मुझे कलकावे ठंड से इने बचाओ जाकिट तो पहनो अलो फिर किसी ने मुझे पूछा कि आपको डर नहीं लगता इनकी सुरक्षा के लिए अब कश्मीर जा रहे हैं पंजाब से घुजवेंगे तमाम लंबी यात्रा करेंगे कश्मीर तक डर नहीं लगता तो नहीं मेरी जवाब यह मेरा जवाब यह है कि यह सत्य का कबच पहन के चल रहे हैं भगवान इनको सुरक्षित रखेगा और जब तक आप सब इस देश की सच्चाई को पहचानेंगे तब तक भगवान इस देश की सच्चाई को सुरक्षित रखेगा पहचानिये एकता में ही आपका विकास है सब साथ चलिए सुरे देश भर में यह पेगाम ले जाएए एकता सद्भावना और प्यार का हम इस देश को बचा के रखेंगे इस देश को विक्सित बनाएंगे और नौजवानों को अपना हक दिल्वाएंगे Jaya Hind Jora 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 Jora